Hello friends, my name is Pooja and welcome to The Exam Tutor. Friends, as you all know, in this question answer series, we are targeting Chandigarh TGT Medical Science vacancy. And today in this video, we will discuss phylum Cnidaria or we can say phylum Coelenterata. Previous video में हमने फाइलम पोरीफेरा को कवर किया था और आज के इस video में हम फाइलम सिलेंट्रेटा से रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस होंगे और उन क्वेश्चंस से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होगी उन सभी को आज हम इस video में कवर करेंगे। So without any delay let's begin with the topic. Phylum Cnidaria और सिलेंट्रेटा। निडेरिया को ही सिलेंट्रेटा भी कहा जाता है। निडेरिया जो वर्ड है ये ग्रीक वर्ड से आता है जिसका मतलब होता है स्टिंगिंग नेटल्स, यानी कि जो निडेरिया के ऑर्गेनिजम्स हैं, एनिमल्स हैं, उनके पास स्पेशलाइज्ड सेल्स होती हैं जिन्हें स्टिंगिंग सेल्स कहा जाता है और उनमें विनोम प्रेजेंट होता है, यानी कि पॉइजन प्रेजेंट होता है और इसी कैपेबिलिटी के बेस पर इनको निडेरिया नाम दिया गया है। याद रखेंगे। अब देखिए, हमने फाइलम पोरीफेरा जब पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कि जो एनिमल्स हैं, जितने भी एनिमल्स हैं उनको दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, पहला पैराजोआ और दूसरा मेटाजोआ। पैराजोआ के अंदर वो वाले ऑर्गेनिज्म आते हैं या फिर वो फाइलम आते हैं जिसमें सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन होता है, जिनमें टिश्यूज़ और ऑर्गन डेवलप नहीं होते हैं। और जो निडेरिया है ये मेटाजोआ के अंदर आता है। इसमें क्या है कि जो टिश्यूज़ हैं वो डेवलप हो चुके होते हैं, इसीलिए इसको मेटाजोआ में रखा गया है। पैराजोआ में सिर्फ पोरीफेरा आता है, बाकी सब जितने भी एनिमल्स हैं वो किस में आते हैं, मेटाजोआ में आते हैं। अब इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। देखिए, जो हैबिटेट है निडेरिया के जो एनिमल्स हैं उनका जो हैबिटेट है ये मोस्टली मरीन होते हैं और कुछ जो है वो फ्रेश वाटर भी होते हैं। ओवरऑल कह सकते हैं कि ये जो एनिमल्स हैं ये एक्वेटिक होते हैं। ऑर्गेनाइजेशन जो है इनका टिश्यू लेवल का होता है, यानी कि इसमें टिश्यू डेवलप हो चुके होते हैं। बॉडी लेयर जो है फाइलम निडेरिया के जो ऑर्गेनिज्म है या एनिमल्स हैं उनकी बॉडी लेयर ये डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, यानी कि दो जर्म लेयर से मिलके बने होते हैं, एक्टोडर्म और एंडोडर्म। पोरीफेरा में भी सेम था, वो भी डिप्लोब्लास्टिक थे और निडेरिया में भी क्या है, डिप्लोब्लास्टिक है। बॉडी कैविटी इनमें एब्सेंट होती है, इसीलिए इनको क्या कहा जा सकता है, एसिलोमेट। जिनमें बॉडी कैविटी एब्सेंट होती है उसको कहा जाता है एसिलोमेट और जिनमें प्रेजेंट होती है उनको कहा जाता है सीलोमेट्स। याद रखेंगे। सीमेट्री जो है रेडियल होती है, यानी कि अगर आप इनके ऑर्गेनिज्म को, इनके एनिमल्स को किसी भी प्लेन से काटते हैं तो ये दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाते हैं। याद रखेंगे।
Exist in two forms. जो Cnidaria के एनिमल्स हैं वो दो फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, पहला है पॉलिप और दूसरा है मेड्यूसा। इसको अभी अभी हम स्ट्रक्चर के थ्रू समझेंगे क्या होते हैं पॉलिप और क्या होते हैं मेड्यूसा। पॉलिप्स जो होते हैं ये कोरल्स बनाते हैं। आपने देखा होगा कलरफुल सी स्ट्रक्चर जो समुद्र के अंदर दिखाई देती हैं, जिनके अंदर एनिमल्स जो हैं तैरते रहते हैं, उसको कहा जाता है कोरल्स और या फिर कोरल रीफ्स भी उन्हें कहते हैं। ये जो एनिमल्स होते हैं ये कलरलेस होते हैं, इनका कोई कलर नहीं होता, लेकिन हमें कलरफुल क्यों दिखते हैं? क्योंकि इनके ऊपर एक एल्गी प्रेजेंट होता है जूजेंथिली, जो इनको कलर प्रोवाइड करवाता है और ये फूड भी इनको प्रोवाइड करवाता है। क्या नाम है? जूजेंथिली एल्गी। स्केलेटन, स्केलेटन इनका कैसा होता है? Hydrostatic and also C A C O three in polyps. देखिए हाइड्रोस्टैटिक जो स्केलेटन है, ऐसा क्यों कहा गया है हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन? क्योंकि जब ये वाटर इनटेक करते हैं और जो वाटर का प्रेशर होता है वही जो इनकी स्ट्रक्चर है उसको मेंटेन करता है, यानी कि जो वाटर इनके अंदर प्रेजेंट होता है वो इनकी स्ट्रक्चर को बनाए रखने में हेल्प करता है, इसीलिए इनका स्केलेटन क्या कहा गया है? हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन कहा गया है। और जो सी ए सी ओ थ्री भी होते हैं पॉलिप्स के अंदर, ये भी इनका स्ट्रक्चर मेंटेन करने में हेल्प करते हैं। देखिए जो ये फूड इनटेक करते हैं, फूड जो खाते हैं ये, तो उसके अंदर जितने भी कैल्शियम और कार्बन डाइऑक्साइड की मौजूद होती है, कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद होती है, वो मिलकर के क्या बनाती है, कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल्स बनाती है और वही क्या करते हैं, वो इनकी स्ट्रक्चर मेंटेन करने में हेल्प करते हैं। तो हाइड्रोस्टैटिक और सी ए सी ओ थ्री जो है इनके स्ट्रक-, इनकी स्ट्रक्चर को मेंटेन करने में हेल्प करता है, इसीलिए कहा गया है इनका स्केलेटन किससे बना होता है, हाइड्रोस्टैटिक होता है और सी ए सी ओ थ्री से मिलकर के बना होता है। रिप्रोडक्शन कैसे होता है? रिप्रोडक्शन इनमें एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों तरह से होता है। एसेक्सुअल बडिंग के थ्रू और फ्रेगमेंटेशन के थ्रू होता है और एसेक्सुअल एग्स और स्पर्म्स के मिलने से बनता है। सेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन है वो दो तरह से हो सकता है, एक्सटर्नल भी और इंटरनल भी। एक्सटर्नल में क्या होगा कि एग और जो स्पर्म होते हैं वो रिलीज़ कर दिए जाते हैं वाटर के अंदर, वो दोनों फ्यूज़ होते हैं, फर्टिलाइजेशन होता है और एक लार्वा फॉर्म करते हैं जिसको कहा जाता है प्लैनुला लार्वा। जो Cnidaria के जो ऑर्गेनिज्म है या लार्वा है उसको कहा जाता है प्लैनुला लार्वा। और वो या अगर पॉलिप फॉर्म में होगा तो वो स्टैटिक हो जाएगा, एक जगह पे टिक जाएगा और वो एक नया ऑर्गेनिज्म बना लेता है। और अगर वो मेड्यूसा फॉर्म में है तो वो क्या करेगा, फ्लोट करेगा, तैरता रहेगा और एक नया ऑर्गेनिज्म बना लेता है। तो ये होता है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। और अगर इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है तो एग अपनी जगह ऑर्गेनिज्म के अंदर प्रेजेंट होता है और जो स्पर्म्स होते हैं वो बाहर से आकर के एग के साथ फ्यूज़ करते हैं और एक नया ऑर्गेनिज्म बना लेते हैं। तो ये होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और देखिए इनमें स्पेशल तरह की जो आ, आ, सेल्स होती हैं वो प्रेजेंट होती हैं, जिनको निडोसाइट्स कहा जाता है और जिनको स्टिंगिंग सेल्स भी कहते हैं। और ये कहाँ पर प्रेजेंट होती हैं, तो ये टेंटेकल्स के अंदर प्रेजेंट होती हैं। इसको हम अभी स्ट्रक्चर के थ्रू समझेंगे। देखिए हम पहले पॉलिप फॉर्म को देख लेते हैं। जो पॉलिप फॉर्म है उसका एक एग्जाम्पल हमने लिया है, इसको कहते हैं हम सी एनिमोन। सी एनिमोन ये किसका एग्जाम्पल है, पॉलिप फॉर्म का एग्जाम्पल है। और ये मेड्यूसा फॉर्म का एग्जाम्पल है जेलीफिश। ये क्या है, ये है जेलीफिश। अब देखिए पॉलिप फॉर्म को समझते हैं एक बार। देखिए ये जो स्ट्रक्चर दिख रही है आपको, ये क्या है, टेंटेकल्स हैं और इन्हीं के अंदर स्टिंगिंग सेल्स प्रेजेंट होती हैं जिनको निडोसाइट्स भी कहा जाता है। निडोसाइट्स के अंदर इस तरीके से देखिए, इस तरीके से निमेटोसाइट्स भी प्रेजेंट होते हैं। ये जो आपको स्ट्रक्चर दिख रही है जो मैं बना रही हूँ अभी, ये क्या है, इनको निमेटोसाइट्स कहते हैं। तो ये कहाँ पर प्रेजेंट होती हैं, ये टेंटेकल्स के अंदर प्रेजेंट होती हैं और ये अपने प्रे को कैच करने में हेल्प करती हैं। और ये देखिए ये जो है ये माउथ है और जो भी ये शिकार करते हैं या जो भी ऑर्गेनिज्म ये खाते हैं तो ये जो टेंटेकल्स हैं ये इसको अंदर लेने में हेल्प करते हैं, यानी कि जो फूड होता है उसको अंदर धकेलने में हेल्प करते हैं। तो ये क्या है, ये है माउथ और ये यह क्या है, ये है टेंटेकल्स। ये बाहर वाली जो लेयर है इसको कहा जाता है एक्टोडर्म और जो अंदर वाली लेयर है इसको कहा जाता है एंडो एंडोडर्म। बीच में जो ये कैविटी है इसको कहा जाता है गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। और देखिए ये जो बेस है ये है बेसल डिस्क। देखिए एक चीज़ आपको बता दूं कि जो पॉलिप फॉर्म है, इन पॉलिप और मेड्यूसा में क्या डिफरेंस होता है कि जो पॉलिप फॉर्म होती है ये एक जगह पर स्टैटिक रहते हैं, यानी कि ये सेसाइल फॉर्म होती है या सीडेंटरी फॉर्म होती है, ये एक जगह पर टिके रहते हैं, यानी कि किसी भी सबस्ट्रेट से अटैच रहते हैं। और जो मेड्यूसा फॉर्म होती है ये फ्लोट करती है पानी के अंदर, यानी कि ये एक जगह पर टिकी हुई नहीं रहती है, इसीलिए कहा जाता है इसको मेड्यूसा फॉर्म। पॉलिप फॉर्म में जो बेसल डिस्क होती है, देखिए जो खाना है, खा एक चीज़ और बता दूं कि जो माउथ होता है इसमें फूड यहीं से एंटर करता है और जो एक्सक्रीशन होता है वो भी यहीं से होता है, इसलिए इसको माउथ प्लस एनस दोनों बोल सकते हैं। और जो बेसल डिस्क होती है, जो ये खाना खाते हैं उसमें से जो कैल्शियम कार्बोनेट C A C O three के जो क्रिस्टल्स होते हैं वो आकर के नीचे जमा हो जाते हैं और ये यहाँ से हैवी हो जाता है नीचे बेस से, और ये सबस्ट्रेट से जुड़ने में, यानी कि समुद्र में एक सबस्ट्रेट से जुड़ने में इनकी हेल्प करता है। याद रखेंगे। तो ये है पॉलिप फॉर्म। अब मेड्यूसा फॉर्म पे आ जाते हैं। देखिए मेड्यूसा फॉर्म बिल्कुल इसकी ऑपोजिट होती है, यानी कि अगर हम पॉलिप फॉर्म को उल्टा कर दें तो वही होती है मेड्यूसा फॉर्म। अब देखिए ये क्या है, ये है माउथ, यहाँ से फूड एंटर करता है। ये बीच में क्या हो गई, ये गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी हो गई। बाहर की जो लेयर है इसको कहा जाता है एक्टोडर्म, और एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच की जो कैविटी होती है उसको कहा जाता है मेसोग्लिया, मतलब कि जो मेसोडर्म की जगह पर प्रेजेंट होती है उसे कहा जाता है मेसोग्लिया। और ये देखिए, ये जो टेंटिकल्स हैं ये क्या है, ये टेंटिकल्स हैं जो कि इसमें हमने पॉलिप में अपर साइड में पढ़ा था, ये लोअर साइड में है मेड्यूसा फॉर्म में। यहाँ से ये माउथ प्लस एनस दोनों होता है, यहीं से फूड एंटर भी करेगा और एग्जिट भी करेगा, याद रखेंगे। अब देखिए इसमें कुछ स्पेशल तरह की मोटी-मोटी स्ट्रक्चर आपको दिख रही होंगी, ये स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर्स होती हैं किसके अंदर, जो मेड्यूसा फॉर्म होती है उसके अंदर। इनमें ज़्यादा वेनोम होता है, ज़्यादा पॉइजन होता है और ये प्रे को कैच करने में हेल्प करती हैं और जो फूड होता है उसको कैच करने में हेल्प करती हैं और माउथ के अंदर धकेलने में उसको हेल्प करती हैं। तो ये था हमारा Phylum Cnidaria या फिर सिलेंट्रेटा। अब इसके क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस कर लेते हैं। <clears throat> इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, phylum Cnidaria was named by Leuckart, Aristotle, Hatschek या फिर हिकेल। तो Phylum Cnidaria किसने दिया था? तो ये दिया था ल्यूकार्ट या फिर हीमैन ने। दो साइंटिस्ट थे, क्या नाम था? ल्यूकार्ट और हीमैन ने। तो आंसर हो जाएगा A, Leuckart and Heemann. The characteristics cnidarians is, characteristic क्या है निडेरियंस के? मीजोग्लिया है, पेडल डिस्क है, मैन्यूड्रियम है या फिर निमेटोसिस्ट है। तो कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होगा निडेरियंस का? तो वो हो जाएगा निमेटोसिस्ट, जो कि टेंटिकल्स में प्रेजेंट होती है, अभी मैंने बताया आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the cavity of cnidarians is called as spongocoels, haemocoels, gastrovascular cavity या फिर नन ऑफ दीज। तो cavity of cnidarians is called as, जो कैविटी होती है निडेरियंस की उसको क्या कहा जाता है? तो हमने पढ़ा कि उसको कहा जाता है गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, there are no special respiratory organs in insects, cnidarians, mollusc या फिर ऑल ऑफ दीज। तो देखिए जो निडेरियंस हैं उनमें स्पेशल तरह के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स नहीं पाए जाते हैं। इनमें जो रेस्पिरेशन और जो एक्सक्रीशन होता है वो ऑस्मोसिस के थ्रू होता है, तो याद रखिएगा, सॉरी डिफ्यूज़न के थ्रू होता है। तो जो, अ, रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं ये एब्सेंट होते हैं किसमें? निडेरियंस में, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, radial symmetry is found in molluscs, arthropods, cnidarians या फिर स्पॉन्जेस। तो रेडियल सिमेट्री किसमें पाई जाती है? निडेरियंस में पाई जाती है या फिर सिलेंट्रेट्स में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, skeleton of horny corals are made up of C A C O three, silica, bones या फिर गोर्गोनिन। तो देखिए स्केलेटन जो है कोरल्स का कौन बनाता है? तो देखिए ये बनते हैं सी ए सी ओ थ्री से, या फिर इसको क्या कहा जाता है? आर्जोनाइट भी इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आर्गोनाइट्स भी इसी को कहा जाता है। तो ये क्या बनाते हैं? कोरल्स का स्केलेटन बनाते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि इनमें हाइड्रोस्टैटिक भी होता है और सी ए सी ओ थ्री का बना हुआ भी स्केलेटन होता है। इसको आर्जोनाइट्स भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, Most primitive type of nervous system found in hydra, sponges, molluscs या फिर आर्थ्रोपोड्स। तो जो primitive type of nervous system है ये किस में पाया जाता है? ये हाइड्रा में पाया जाता है, जो कि निडेरिया या सिलेंट्रेटा का ही एक एनिमल है, याद रखिएगा। तो किस में पाया जाता है? आंसर हो जाएगा ए, हाइड्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these has a nervous system but no brain? Amoeba, hydra, insects या फिर कॉकरोचेस। तो देखिए नर्वस सिस्टम तो होता है लेकिन ब्रेन नहीं होता, किसमें? हाइड्रा में। निडेरियंस के जो एनिमल्स हैं उनमें primitive type of nervous system पाया जाता है। क्वेश्चन आता है बहुत बार एग्जाम में, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Cnidarians is characterized by the presence of nematocyst, gastro gastrovascular cavity, both A and B या फिर नन ऑफ these. तो देखिए निडेरियंस में निमेटोसिस्ट भी पाई जाती हैं, निमेटोसिस्ट जो सेल्स होती हैं वो भी पाई जाती हैं, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी भी पाई जाती है। तो आंसर हो जाएगा C, both A and B. Next question है, the gastrovascular cavity of cnidarians has only one opening called mouth, has separate opening for mouth and anus, has only one mouth and several pores outside या फिर हैज नन ऑफ these. तो देखिए gastro gastrovascular cavity of cnidarians के पास क्या होता है, हमने पढ़ा कि उनके पास एक ही माउथ होता है, उसी को हम माउथ भी कह सकते हैं और एनस भी कह सकते हैं, क्योंकि जो फूड है या फिर जो वाटर है वो वहीं से एंट्री करता है और वहीं से उसी पोर से एग्जिट भी करता है। तो only one opening called mouth. Next question है, body cavity of hydra is called as haemocoel, gastrovascular cavity, hydrocoel या फिर सिलेंटेरोन। तो बॉडी कैविटी जो हाइड्रा की है उसको कहा जाता है सिलेंट्रोन। क्वेश्चन आता है कई बार, तो याद रखिएगा कि जो हाइड्रा की बॉडी कैविटी है उसको कहा जाता है सिलेंटेरोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, term coelenteron means a gut cavity, a coelom cavity, a blood cavity या फिर नन ऑफ these. तो जो सिलेंट्रोन है उसका मतलब होता है गट कैविटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the planula larva develops into polyp called. जो प्लानुला लार्वा है वो आ, उसको वो जब पॉलिप बन जाता है उसको क्या कहा जाता है? स्काइफिस्टोमा, इफायरा, ओरेलिया या फिर ओबेलिया। तो देखिए जो प्लानुला लार्वा है जब ये पॉलिप में कन्वर्ट हो जाता है इसको कहा जाता है स्काइफिस्टोमा। आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hydra has a nervous system but lack. किसकी कमी होती है लेकिन नर्वस सिस्टम होता है? आईज, टेंटिकल्स, कैविटी या फिर ब्रेन। तो देखिए नर्वस सिस्टम तो होता है लेकिन ब्रेन नहीं होता, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं हाइड्रा के अंदर। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये मैंने प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं वही उठाए हैं, तो याद रखिएगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, The specialized cells that help in feeding, attachment and the defensive mechanism are named as choanocytes, cnidocytes, pinacocytes या फिर पोरोसाइट्स। तो देखिए वो कौन सी स्पेशलाइज्ड सेल्स होती हैं जो फीडिंग में हेल्प करती हैं, अटैचमेंट में हेल्प करती हैं या फिर डिफेंसिव मैकेनिज्म में हेल्प करती हैं, तो उनका क्या नाम होता है? तो वो होती है नीडोसाइट्स। उनको क्या कहा जाता है? नीडोसाइट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the true nervous system developed first into an invertebrate belongs to a phylum, Annelida, sponges, coelenterates या फिर फ्लैटवर्म्स। तो देखिए सबसे पहले किसमें नर्वस सिस्टम डेवलप डेवलप हुआ, तो वो हुआ सीलेंट्रेट्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, pick the most suitable terminology to designate life cycle of Obelia, metamorphosis, neoteny, metagenesis या फिर नन ऑफ द अबव। तो देखिए मोस्ट सूटेबल टर्मिनोलॉजी क्या यूज़ की जाएगी किसके लिए, जो ओबेलिया का लाइफ साइकिल है उसके लिए, तो उसके लिए यूज़ की जाती है मेटाजेनेसिस। मेटाजेनेसिस क्या होती है, जो आ, जो जनरेशन की ऑल्टरनेशन होती है उसे ही कहा जाता है मेटाजेनेसिस, यानी कि alternation of generation is called as metagenesis. Next question है, this group is commonly known as sea stick, Porifera, Coelenterata, Arthropoda या फिर इकाइनोडर्मेटा। तो देखिए कौन सा जो कौन सा फाइलम है जिसके जो एनिमल्स हैं उनको सी स्टिक कहा जाता है, तो सिलेंट्रेटा के जितने भी एनिमल्स हैं उनको कहा जाता है सी स्टिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, this does not belong to phylum Coelenterata, sea cucumber, sea feather, sea pen या फिर सी फैन। तो देखिए सिलेंट्रेटा जो है इनमें से कौन सा जो ऑर्गेनिज्म है या एनिमल है जो सिलेंट्रे सिलेंट्रेटा से बिलोंग नहीं करता है, तो वो है सी कुकुम्बर। सी कुकुम्बर जो है ये इकाइनोडर्मेटा से बिलोंग करता है और बाकी के तीन जो हैं ये तीनों निडेरिया से बिलोंग करते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a coelenterate that is commonly referred to as fresh water polyp is Obelia, Physalia, Hydra या फिर ओरेलिया। तो फ्रेश वाटर पॉलिप किसे कहा जाता है, तो वो कहा जाता है हाइड्रा को। आंसर हो जाएगा सी हाइड्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, this is a special character of Coelenterata occurring only in them, flame cells, hermaphroditism, nematocyst या पॉलीमॉर्फिज्म। तो जो स्पेशल कैरेक्टर है सिलेंट्रेटा का वो है निमेटोसिस। निमेटोसिस जो है या फिर स्टिंगिंग सेल्स जो है ये प्रेजेंट होती हैं सिलेंट्रेटा में और ये टेंटेकल्स में प्रेजेंट होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the characteristic larva in coelenterate is oncosphere, rhabditiform, planula या फिर सिस्टिसर्कस। तो कैरेक्टरिस्टिक लार्वा कौन सा है सिलेंट्रेट्स का, मैं पहले ही बता चुकी हूँ, वो है प्लान्यूला।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, oxygen in coelenterates is supplied to different tissues by plasma, diffusion, blood pigment या फिर ट्रैकियल ट्यूब्स। तो ऑक्सीजन जो है सिलेंट्रेट्स में सप्लाइड होती है बाय डिफ्यूजन। आंसर हो जाएगा बी डिफ्यूजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the class of Coelenterata in which the medusa and polyp both are found in one animal is Anthozoa, Hydrozoa, Scyphozoa या फिर नन ऑफ द अबव। तो जो दोनों फॉर्म है सिलेंट्रेटा की, मेड्यूसा और पॉलिप, ये किस में पाई जाती है, किस एक एनिमल में पाई जाती है, तो वो हो जाएगा हाइड्रोजोआ में ये दोनों फॉर्म पाई जाती है, मेड्यूसा और पॉलिप। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, this phylum shows the presence of nerve cells and absence of nerves, Coelenterata, Porifera, Nemathelminthes या फिर प्लेटीहेलमिन्थीज। तो नर्व सेल्स तो होती हैं लेकिन नर्व्स एब्सेंट होती हैं किसमें, सिलेंट्रेटा में। आंसर हो जाएगा ए सिलेंट्रेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, this is a characteristic feature of Coelenterata, polyp, gastrovascular cavity, all are marine, presence of tentacles around mouth. तो देखिए गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी जो है ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है सिलेंट्रेटा का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, all of the following animals belong to the phylum Cnidaria except jellyfish, hydra, octopus या फिर कोरल्स। तो देखिए जेलीफिश भी निडेरिया में आती है, हाइड्रा भी निडेरिया में आता है, कोरल्स भी निडेरिया में आते हैं, लेकिन जो ऑक्टोपस है ये किससे बिलोंग करता है, ये मोलस्का फाइलम का एनिमल है। तो याद रखिएगा ऑक्टोपस जो है ये निडेरिया से बिलोंग नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, animals in the phylum Cnidaria have radial symmetry, have only one opening for mouth and waste, have tentacles that radiate outwards from around the mouth या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए रेडियल सिमेट्री भी होती है निडेरिया में और वन ओपनिंग भी होती है माउथ और वेस्ट दोनों के लिए, ये भी सही है। टेंटेकल्स भी होते हैं जो माउथ के चारों तरफ होते हैं, ये भी सही है। तो आंसर हो जाएगा D, all of the above. Next question देख लेते हैं, animals in the phylum Cnidaria are producers, herbivores, carnivores या फिर ऑमनीवोर्स। देखिए ये मैं आपको बताना भूल गई थी, जो एनिमल्स होते हैं phylum Cnidaria के वो कार्निवोर्स होते हैं। आंसर हो जाएगा सी कार्निवोर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, jellyfishes differs from sea anemone in that only one has stinging cells, only one has tentacles, only one uses the same opening for food and waste, only one has mouth facing upward. देखिए ओनली वन नहीं, दोनों के पास होती हैं स्टिंगिंग सेल्स, जेलीफिशेस के भी और सी एनिमोन के पास भी होती हैं। ओनली वन हैज़ टेंटेकल्स दोनों के पास होते हैं, एक के पास नहीं होते, तो ये भी गलत हो जाएगा।
मैंने राइट लगा दिया, सॉरी फॉर दैट। नेक्स्ट है only one uses the same opening for food and waste. तो एक नहीं करती है, दोनों करते हैं, दोनों के पास एक ही ओपनिंग होती है फूड और वेस्ट के लिए, तो ये भी गलत हो जाएगा। Only one has mouth facing upward, तो ये बिल्कुल सही है कि जो एक होती है, जो सी एनिमोन होती है, सी एनिमोन का जो माउथ होता है वो अपवर्ड यानी कि ऊपर की तरफ फेस करता है, तो ये आंसर हो जाएगा D, only one has mouth facing upward. So friends, phylum Cnidaria से रिलेटेड ये हमारे थर्टी क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। आई होप ये video आपको पसंद आई होगी और ये video आपको अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you.